हमारे साथ जो शख्स खड़े हैं ये कोई आम शख्स नहीं है, ये देश के करोड़ों देशवासियों का पेट भरने का काम करते हैं। जी हाँ, आप सही समझ रहे हैं, ये हमारे देश के किसान हैं, किसान भाई हैं। इनका दूसरा परिचय ये भी है कि ये टमाटर कोई ऐसे वैसे टमाटर नहीं, 1 करोड़ रुपए का टमाटर इस बार इन्होंने बेचा है। हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि कैसे इन्होंने ये कमाल कर दिया, और दूसरा ये भी कि इस कमाल करने के बीच में कितनी चुनौतियों का इन्होंने सामना किया।
की बार टमाटर थोड़ा वैसे ज़्यादा लगा लिया था जी हमने, लगभग 16 एकड़ के करीब, तो भाव अच्छा मिला जी अब की बार, बहुत ज़्यादा भाव अच्छा मिलने की वजह से इतने पैसे का टमाटर हो गया जी। वरना पिछले 2-3 सालों में जी टमाटर तो अच्छा होया पर भाव नहीं मिला, भाव ना मिलने की वजह से वो आधे से भी कम रह जाता जी। अब की बार भाव मिला जी और मेहनत बहुत करनी पड़ा जी, बहुत खर्चा बहुत होगा जी। यहाँ 2-2 डिग्री के टेम्परेचर पर स्प्रे करनी पड़ा जी। जिस टाइम जनवरी का महीना चला है ना जी, उस टाइम ब्लाइट का इतना जोर होगा जी, अगर एक दिन स्प्रे नहीं करा तो 2 दिन के अंदर टमाटर का खेत साफ हो जाए। बहुत मेहनत करनी पड़ा जी, बहुत खर्चा करना पड़ा है, पूरी गौर करनी पड़ा जी। एक एक दिन सुबह और शाम आके खेत में देखना पड़ा है भाई इसमें कोई खराबी तो नहीं है, सुंडी तो नहीं है, कोई कीट तो नहीं लग गया या कोई बीमारी तो नहीं आएगी। इन चीज़ों सारी को ध्यान रखना पड़ा जी, जिब जाकर ये इतना उत्पादन होया जी।
कितना उत्पादन हुआ था इस बार?
अब की बार सर मान कर चलो आप 1500 क्रेट एवरेज, एक क्रेट 25 किलो की होती है जी, सबको पता जी 25 किलो की क्रेट होती है, और 1500 की मतलब एवरेज मान कर चलो जी।
और कितने राज्यों में आपके टमाटर सप्लाई होते हैं?
दिल्ली भी जावा जी, चंडीगढ़ भी जावा, हिमाचल में भी जावा जी, उत्तराखंड में भी जावा जी, उत्तर प्रदेश में भी जावा, पंजाब भी जावा।
टमाटर की खेती में किन बातों का आप ख्याल रखते हैं, क्योंकि आप इतने बड़े पैमाने पर खेती करते हैं, बहुत सारी दिक्कतों का सामना भी करते होंगे, तो क्या वो छोटी-छोटी बातें हैं जिनका आप ख्याल रखते हैं जिससे अच्छी पैदावार होती है और जो नुकसान है वो उससे बच सकते हैं?
सर जैसे हम शुरू में ट्रांसप्लांट कराएं अगस्त में जी, अगस्त में हमारे यहाँ वाइट फ्लाई हो जी, उसको मतलब मरोड़िया बोलते हैं जी बीमारी को। जो वाइट फ्लाई उसको चुस्सा है ना जी पेड़े का रस, उससे मरोड़िया आता है। उस टाइम तो उसका ख्याल रखना पड़ा जी, और सुंडी का जी, सुंडी नहीं आने देनी। उसके बाद फिर उस पर जी जैसे थोड़ा टेम्परेचर डाउन आवा तो पेड़ का ग्रोथ लग जाए जी कारण। ग्रोथ होने के बाद जैसे उसकी ग्रोथ चलती रही, उसको रूटीन में स्प्रे चलती रही जी, 15 दिन के बाद, 8 दिन के बाद, 10 दिन के बाद, इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखना पड़ा जी।
अच्छा, और पानी वगैरह का कैसे सिस्टम करते हैं, सिंचाई वगैरह?
पानी सीधा आम तो जी हमारी ड्रिपिंग सिंचाई नहीं है जी, सीधा नालियों में ट्यूबवेल से डायरेक्ट पानी देते हैं जी। यहाँ ड्रिपिंग वगैरह हमने करनी रखी जी।
कौन सी टमाटर की वैरायटी आप उसके बीज का क्या
बीज सर एक तो हमारे पास है जी नामधारी का 50-13, जो 50-13 लगावा जी अगस्त में लगावा जी हम लास्ट में 27, 28, 29 अगस्त को। और उसके बाद लगावा जी फिर हम साहू, ये जी 20 सितंबर इसका टाइम है जी हमारे यहाँ, 20 सितंबर को लगावा जी साहू सिजेंटा का बीज है जी। और उसके बाद लगावा जी हम नामधारी का 42-66, वो 5, 6, 7, 8 अक्टूबर जी।
इस खासियत क्या होती है इस बीज की?
जो 42-66 है जी उसकी यील्ड थोड़ी ज़्यादा हुआ, हाइट ज़्यादा लेवा जी, पेड़ा ज़्यादा बना है। और जो 50-13 जी वो थोड़ा बोना पेड़ा हुआ है, उसका थोड़ा ये रहा जो स्टार्टिंग में थोड़ा रेट में अच्छे में निकल जाए।
अच्छा, और ये उसकी बुआई का क्या तरीका अपनाते हैं? जैसे बांस का आपने वो लगा रखा है, और इसके अलावा क्या क्या कैसे करते हैं?
बांस का तो यही तरीका जो आप देख रहे हो करेले में, बांस तो सेम यही तरीका है। टमाटर में यहाँ एक तार खींचेगा जी, मतलब 3 फुट हाइट पे, और 1 फुट खींचेगा जी 5 फुट हाइट पे, जो 42-66 है जी। और जो 50-13 सा हुआ उसमें 3 फुट की हाइट पे एक तार खींचेगा, बस उसी पे बन जाएगा, जो रस्सी के साथ बंधा रहेगा जी सारा। और फिर उसके बाद उसकी स्प्रे स्प्रा फिर अपना तुड़ाई शुरू हो
और किन बातों का ख्याल रखना चाहिए जिससे कि किसान फायदे में आ सके टमाटर की खेती स्पेशली?
जाए। जैसे सर एकदम ठंडा मौसम शुरू हुआ ना दिसंबर और जनवरी, उस टाइम ब्लाइट का जबरदस्त प्रकोप हुआ है। जैसे शुरू में लगावा जी ट्रांसप्लांटिंग करा, उस टाइम ब्लाइट का प्रकोप हुआ जी। और फिर दिसंबर और जनवरी में जी 15-20 फरवरी तक, जब तक मौसम खुलता नहीं, साफ नहीं होता, तब तक ब्लाइट का जबरदस्त प्रकोप हुआ जी, अटैक हुआ पेड़े पे।
टमाटर के प्रोसेसिंग को लेकर भी कभी आपने सोचा है कि भाई अगर ज़्यादा पैदावार है और बाज़ार में कीमत कम मिल रही है तो हम उसको प्रोसेस करके, जैसे उसके सूप होता है और जो टमाटर के चटनी होती है, ये सब चीज़ें, इन सब चीज़ों के लिए
नहीं सर, हमने उस बारे में कोई मतलब सोचा नहीं जी, हम तो सिर्फ अपने किसानी करें जी, खेती किसानी। वो तो जी फैक्ट्री फैक्ट्री वाले बनावा चटनी तो आवाज ही हमारे यहाँ जहाँ मंडी में माल बेचा चटनी वाला आवाज ही लेनी है टमाटर।
तो व्यापारी आपसे डायरेक्ट संपर्क करते हैं?
हाँ डायरेक्ट जी,
कहाँ कहाँ के व्यापारी आते हैं आपसे?
उत्तराखंड जी, चंडीगढ़, उत्तर प्रदेश, पंजाब, हिमाचल, दिल्ली, लगभग यहाँ कई व्यापारी आते हैं जी यहाँ।
एक चीज़ और, जैसे आपने स्टार्टिंग में ही बताया कि कई बार कीमत जो है कम मिलता है, क्योंकि बाज़ार में डिमांड उनकी कम होती है तो कीमत यहाँ पे भी कम मिलता है।
हाँ जी,
तो उसके लिए क्या प्रोसेस होना चाहिए जिससे किसानों को नुकसान भी ना हो और उनको उनका उचित भाव भी मिल जाए?
ये तो सर गवर्नमेंट ने पॉलिसी बनानी चाहिए। किसान क्या कर सकता है? किसान तो पैदा ही कर सकता है जी, पैदा करके उसको मंडी में ले जा सकता है बस। किसान का तो मंडी तक काम है जी। मंडी में पहुंचने के बाद बिकना ना बिकना वो तो उसकी किस्मत के ऊपर निर्भर है जी, या आड़ती के ऊपर निर्भर है जी जो उसको बेचेगा। जैसे हम अपनी फसल ले गए जी टमाटर करनाल मंडी ले गए जी, दिल्ली मंडी ले गए आड़ती के पास, जो मंडी में भाव होगा जी उसी भाव में तो बेचेगा वो।
आमतौर पर लोग नौकरियों की तरफ भाग जाते हैं, तो आपके अंदर ऐसा क्या आया कि पिताजी खेती कर रहे थे, बहुत चुनौतियां उस टाइम भी रही होंगी, फिर आपने क्यों खेती को चुनी?
हाँ जी हम तो खेत में ही आ गए थे जी शुरू से ही, 14-15 साल की उम्र में खेती लग गए थे जी करण।
तो ये थे ऋषिपाल जी, और जो इस सीज़न में जिन्होंने करीब 1 करोड़ रुपए का टमाटर बेचा है। इसके अलावा भी बागवानी की और भी बहुत सारी फसलों को की खेती करते हैं वो, और केवल खेती नहीं करते, बड़े पैमाने पर उसकी बिक्री भी करते हैं। देश के कई राज्यों में यहाँ से चाहे वो टमाटर हो, करेला हो, घिया हो, तमाम तरीके की सब्जियाँ जो है यहाँ से जाती हैं और सप्लाई होती हैं। ऐसे वीडियोस को देखने के लिए Gaon Junction को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Gaon Junction के लिए हिमांशु मिश्र।